कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, इंडिया की तरफ से हम बात करेंगे क्रिप्टो के लिए। तो इंडिया क्रिप्टो से पहले से ही दूर रहना चाहता था। इंडिया को ये लगता है कि क्रिप्टो की वजह से बैंकिंग सेक्टर के अंदर प्रॉब्लम आएगा और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के अंदर प्रॉब्लम आएगा, लोगों के साथ नुकसान भी होगा। और गवर्नमेंट को ये भी लगता है कि क्रिप्टो एक ऐसी चीज़ है कि हमारे हाथ से जो पावर है मनी का वो भी चला जाएगा, क्योंकि क्रिप्टो डिसेंट्रलाइज है, उसके अंदर किसी का कंट्रोल नहीं होता है। मान लीजिए कि आपके पास अगर बिटकॉइन है तो गवर्नमेंट चाहे तो वो बिटकॉइन को फ्रीज नहीं कर सकती है। बट दूसरी तरफ देखेंगे कि अगर आपके पास बैंक अकाउंट है और उसके अंदर फंड है तो गवर्नमेंट चाहे तो उसे फ्रीज करवा सकती है। इतना दोनों में फ़र्क है। अब बिटकॉइन है वो फ्रीज नहीं किया जा सकता है, किसी से नहीं किया जा सकता है, बट अकाउंट को फ्रीज किया जा सकता है।
इसलिए
इंडियन गवर्नमेंट क्रिप्टो से दूर ही रहना चाहती है, बट ऐसा नहीं हो सकता है, क्योंकि अगर वो दूर भी रहेगी तो भी क्रिप्टो चलता रहेगा, गलत तरीके से चलता रहेगा, क्योंकि Cryptocurrency ब्लॉकचेन के ऊपर चलता है, किसी का कंट्रोल नहीं है, डिसेंट्रलाइज है, उसे बैन भी नहीं किया जा सकता है। क्योंकि ब्लॉकचेन को बैन नहीं किया जा सकता है। ऐसा हो सकता है कि कोई वेबसाइट को बैन किया जाए, कोई वॉलेट को बैन किया जाए, या तो फिर कोई एक्सचेंज को बैन किया जाए, बट ब्लॉकचेन को बैन नहीं किया जा सकता है। इसलिए यहाँ पर गवर्नमेंट इससे दूर भी नहीं रह सकती।
इससे छुटकारा
पाने के लिए गवर्नमेंट ने एक नया सोल्यूशन निकाला। पहले तो Cryptocurrency के ऊपर थर्टी परसेंट टैक्स लाद दिया, वन परसेंट टी डी एस लाद दिया, उसके बाद पी एम एल ए का एक नया एक्ट भी लागू कर दिया। अब उसके अंदर गवर्नमेंट का अभी देखेंगे तो इंडियन गवर्नमेंट का क्रिप्टो के अंदर काफ़ी ज़्यादा प्रेशर है हर एक एक्सचेंज को। उनमें गवर्नमेंट का ये कहना है कि 28 ऐसे एक्सचेंजेस है जो सर्विस प्रोवाइड करते हैं Cryptocurrency के लिए, वो हमारे पास रजिस्टर है फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट के अंदर। बाकी के जो एक्सचेंजेस है वो गलत तरीके से सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और वो रजिस्टर भी नहीं है, तो इसके अंदर कभी भी गवर्नमेंट चाहे तब एक्शन ले सकती है। क्योंकि पार्लियामेंट के अंदर सवाल किया गया था कि अभी कितने एक्सचेंज वगैरह रजिस्टर है या नहीं है, क्या सभी के सभी एक्सचेंज रजिस्टर होना चाहिए, क्या पीएमएलए का जो एक्ट है सभी एक्सचेंज को लागू होता है, तो वहाँ पर हाँ बोला गया है कि जो मनी लॉन्ड्रिंग वाला एक्ट है हर एक एक्सचेंज के अंदर लागू होता है, हर एक यूजर के अंदर लागू होता है जो इंडिया के अंदर सर्विस प्रोवाइड करते हैं। वो भी क्लैरिटी दे दी कि 28 क्रिप्टो सर्विस प्रोवाइडर ही रजिस्टर है फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट के अंदर, बाकी एक्सचेंजेस नहीं है। तो कभी भी प्रॉब्लम आएगा उसके अंदर मेरे हिसाब से बाइनेंस भी रजिस्टर नहीं है, मोस्ट ऑफ इंटरनेशनल एक्सचेंज है वो रजिस्टर नहीं है। ऐसे मान के चलो जहां पे टीडीएस नहीं कट रहा है वो रजिस्टर नहीं है।
तो आने वाले
टाइम के अंदर इंटरनेशनल एक्सचेंजों के अंदर कभी भी गवर्नमेंट की तरफ से प्रेशर आ सकता है जो रजिस्टर नहीं है। बाकी देखते हैं क्या होता है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे तो अभी मार्केट के अंदर जो न्यूज़ें चल रही है वो ईटीएफ रिलेटेड चल रही है और सबसे ज़्यादा अभी फोमो है ए डेट वाला। पाँच से लेकर दस जनवरी के अंदर एक विंडो ओपन हुआ है, सेट किया गया है, एसएससी ने ऑफिशियली सेट किया है कि उन टाइम के अंदर बिटकॉइन ईटीएफ अप्रूव हो सकता है। तो वही फोमो के साथ मार्केट चल रही है, बाकी अभी देखते हैं आगे क्या होता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे तो एक नया ऐसा एनालिसिस आया है, एक कंपनी का एनालिसिस आया है, वो भी मार्केट को 2024 के बाद ज़्यादा बुलिश बनाने की कोशिश करेगा, जो कि फाइनेंशियल दिग्गज आईएनजे के एक्सपर्ट है, उसने ये कहा है कि अब सेकंड क्वार्टर मतलब कि 2024 के अंदर जो एफओएमसी के अंदर हम अभी तक देखते आ रहे हैं, अमेरिका के अंदर अभी तक देखते आ रहे हैं कि हर बार फेड को रेट हाइक कर करके कर करके काफ़ी सारे मार्केट परेशान हो गए हैं। तो अभी ये आईएनजे एक्सपेक्ट कर रहा है कि फेड है 2024 के अंदर फेड है रेट को कट करेंगे, बढ़ाएंगे नहीं, कट करेंगे। कट करेंगे तो क्या होगा, जब बढ़ा रहे थे तो मार्केट में बेयर मार्केट देखा जा रहा था, अब कट करेंगे तो मार्केट में बढ़ोतरी देखने को मिल सकती है। एक बहुत बड़ी न्यूज़ होगी और यही न्यूज़ के ऊपर काफ़ी बार बुल रैली चला है। प्रीवियस भी बात करेंगे तो रेट कट कट के कट कट के जीरो के बराबर ला दिया गया था, तो वहाँ पे कंटिन्यू बुल रैली चला था। बेयर मार्केट के अंदर देखेंगे हर एक महीने के अंदर रेट बढ़ते गए बढ़ते गए, बोलते थे मंदी है मंदी है, रेट बढ़ाते गए, लोन को महंगे करते गए अमेरिका के अंदर, तो मार्केट गिरता गया। तो ये न्यूज़ को आप नोट कर लेना, आईएनजी का कहना है, एक्सपेक्ट कर रहे हैं, प्रेडिक्शन लगाया कि फेड है वो रेट को 2024 के अंदर कट करना शुरू करेंगे। अब यहाँ पे मैं क्लैरिटी देना चाहूँगा, फेड का मतलब होता है फेडरल रिजर्व। जैसे हमारे इंडिया के अंदर आरबीआई आता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसी तरीके से अमेरिका के अंदर फेड आता है। जैसे यहाँ पर आरबीआई कैसे लोन वगैरह महंगे करते हैं, अगर मंदी वगैरह होता है, इन्फ्लेशन वगैरह होता है तो लोन महंगे कर देते हैं। यहाँ पे रेपो रेट बोला जाता है, वहाँ पे फेड रेट बोला जाता है। यहाँ पर जो ब्याज दर बढ़ाते हैं आरबीआई, उसको रेपो रेट बोलते हैं और अमेरिका के अंदर फेड रेट बोला जाता है। इतना फ़र्क है। तो देखिए ये लोन सस्ते मिलेंगे तो अमेरिकन क्या करेंगे, लोन उठाएंगे, भर भर के उठाएंगे, और लोन जो लेंगे बैंक से सस्ते ही मिलेंगे तो मार्केट के अंदर इन्वेस्ट करेंगे तो मार्केट पंप होगा, यूएस का stock market and crypto market. तो ये थे आज के कुछ अपडेट थे, उम्मीद करता हूँ ये अपडेट पसंद आए होंगे। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम ऐसे ही कंटेंट बनाते हैं, टाइम पे कंटेंट बनाते हैं, और साथ ही साथ टेलीग्राम को ज्वाइन करना, वहाँ पे आपको फ्यूचर ट्रेड फ्री में मिलेंगे, हर एक इंटरनेशनल न्यूज़ फ्री में मिलेंगी। बाकी को ट्रेडिंग लेना है, क्लोज करना है, स्पॉट ट्रेड एक्सेट्रा, जितनी भी चीज़ें हैं, जितनी भी सर्विसेज है फ्री में मिलेंगे। लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किया है। अगर लिंक काम नहीं भी करता है तो आप डायरेक्टली टेलीग्राम में लिख सकते हैं Online Crypto School. बट एक बात का ध्यान रखना, स्कैमर से बचना, हम किसी से पैसा ले दे नहीं है, कोई पैसा मांगता है तो वो स्कैमर है, किसी को एक रुपया नहीं देना है।